ये है Windows से Android में फाइल ट्रांसफर करने का सबसे फास्टेस्ट और सबसे सेफेस तरीका तो अगर आप अभी तक फाइल ट्रांसफर करने के लिए वी ट्रांसफर या फिर गूगल ड्राइब का स्तमाल कर रहे हैं अब आप रुक जाएए क्योंकि Android को खुद का अपना एरड्रॉप मिल चुका है जी हाँ Windows के लिए Android ने लौच कर दिया है Nearby Share का बीटा वर्जन तो जिन लोगों को Nearby Share के बारे में नहीं पता है ये Android का खुद का डेवलप किया हुआ फाइल ट्रांसफरिंग फीचर है जो फास्ट भी है और 100% सेफ भी है तो इसे यूश कर निकले सिंपली जाए गूगल पर और सर्च करिए Nearby Share for PC और यहाँ पर Get Started with बीटा वर्जन पर क्लिक कर दीजिए प्रोग्राम को इंस्टॉल करने के बाद अपने गूगल अकाउंट से साइन इन कर लिजिए और उसके बाद इस विंडो में आपके पास option आएगा कि कि आप किन किन से फाइल को रिसीव करना चाहते है और सेम फीचर आपके पास आपके फोन में आल्रेडी पहले से आता था जिसमें आप फाइल पर शेयर पर जाएंगे और आपके पास Nearby Share का option जो पहले भी आता था अभी भी आएगा बट अब आपके पास आपका desktop या फिज़ पीसी है उसका नाम भी वहाँ पर शोगरेगा आप simply file को transfer कर सकते हैं और काफी तेजी से files easily transfer हो जाते हैं